ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आपको पता है कि आपके इष्ट देवता कौन है और इष्ट देवता की पूजा पाठ करने से घर में सुख, समृद्धि, वैभव और खुशियाँ हमेशा बनी रहती है। इष्ट देव की कृपा से ही जीवन में वो सारी चीज़ें हमें मिलती है जिन चीज़ों के लिए हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। तो आइए दोस्तों, आज जानते हैं कि आपके इष्ट देवता कौन है और आपको किन देवी देवताओं की पूजा करना चाहिए जिससे कि आपके जीवन में सुख, समृद्धि और वैभव बना रहे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़े। कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखे, जो भी नाम आपको अच्छा लगे आप लिख सकते हैं। अगर वर्तमान में आप कोई तकलीफ या परेशानी से गुजर रहे हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लें, अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस लागू है। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान आपको पता होना अनिवार्य है। साथ ही साथ दोस्तों, शायद आपकी परेशानी का हल यही हो तो एक सकारात्मक चर्चा और एक सकारात्मक बात आप यहाँ कर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर चल ही रहे तो अपॉइंटमेंट लें और बात करें। सबसे पहली बात कि जब से बचपन से हमें जिन्हीं देवी देवताओं में हमारी श्रद्धा है, जैसे कि हम बचपन से शिव जी से प्यार करते हैं, माता लक्ष्मी से प्यार करते हैं, माँ संतोषी से प्यार करते हैं, बचपन से एक व्यक्ति को एक देवता से लगाव होता है और ऐसा माना जाता है कि इष्ट जो है अपने भक्त को या अपने अनुयायी को अपनी ओर खींच ही लेता है, एक आकर्षण स्वाभाविक रूप से होता है। पर कई सारे ऐसे जातक हैं कि जो हनुमान जी के भी आकर्षक हैं, शिव जी से भी आकर्षित हैं, किसी से भी आकर्षित हैं, तो जिनसे भी वो बचपन से अटैचमेंट है, जिनके प्रति उनकी पूर्ण श्रद्धा है, वही इष्ट है। सबसे पहले नंबर पर ये बात है, जो पहले लोग हैं, पहले तरह के जो जातक हैं, उनके लिए ये सबसे आइडल स्थिति है। जिनसे बचपन से आपका लगाव वही आपके इष्ट है। दूसरा, अगर मान लीजिए आप कंफ्यूज हैं कि किन्हें इष्ट मनाए या हम इन देवी देवताओं को इष्ट मनाएं, तो हर व्यक्ति के कुल के इष्ट देवता होते हैं। जैसे शिव जी ज़्यादातर जातकों के कुल के इष्ट देवता होते हैं, महादेव, तो महादेव को बना लें, बजरंगबली होते हैं, विष्णु जी होते हैं, तो जो भी कुल के देवता हैं आपके इष्ट हैं, उन्हें आप अपने इष्ट देव बना सकते हैं। तीसरी बात है कि इष्ट देव बना तो लेते हैं, लेकिन रोज़ आप उनका जप जरूर करें, उनके मंत्रों का जप करें, उनके नाम स्मरण का जप करें। जब तक आप नाम स्मरण का जप नहीं करेंगे ना, तब तक कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है। हर समय हर सांस के साथ कोशिश करें जितना हो सके जप रहें। चौथी बात कि अगर आप इष्ट के प्रति श्रद्धा है, आप इष्ट के प्रति पूर्ण समर्पण है, तो खुद को बहुत ज़्यादा सकारात्मक आपको रखना होगा। आप जितना पॉजिटिव रहेंगे, जितना सकारात्मक रहेंगे, उतनी इष्ट की कृपा को आप महसूस करेंगे। नेगेटिविटी को दूर करें, नेगेटिव लोगों से दूर रहें और जितना हो सके अपने इष्ट का जप करें। इसके अलावा लोगों की मदद करते रहें, समय समय पर अन्नदान करते रहें। इष्ट साल में एक बार इष्ट के लिए आप जो भी डोन दान कर सकें या उनके लिए जो भी चीज़ें पॉजिटिव कर सकें वो करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।